हाय फ्रेंड्स, best business NB channel पर मैं नितीन आप सभी का स्वागत करता हूँ। दोस्तों, आज के वीडियो में मैं आपको कडकनाथ के अंडों के बारे में बताऊंगा। तो दोस्तों, उनके लिए क्या करना पड़ता है ये जानने के लिए आप इस वीडियो को पूरा देखें। वैसे मैं आपको बता दूं कि अभी हमारा बर्ड्स चार महीने के ऊपर हो चुका है दोस्तों। आज 140 दिन इनको हो चुके हैं और इन्होंने अंडे देना भी स्टार्ट कर दिया है। और आप देख सकते हो कि यह देसी बर्ड्स होने के कारण यह उड़ने में भी माहिर है, ऊपर जाके बैठ रहा है दोस्तों। और यह ऊपर जाता है और नली यानी drinker की नली लीकेज कर देता है। तो उसका हमने फार्मूला आपको बताया है दोस्तों कि आपकी जो drinker की लेटर है उसके साथ एक तार अटैच कर दीजिए, ताकि अगर मुर्गी उसके ऊपर बैठेगी भी तो तार ही उसका वज़न संभाल लेगा। और अंडों के लिए हमने यह व्यवस्था की है दोस्तों, ताकि हमारे अंडे ख़राब ना हो और ना फूटे। हमने तेल के डिब्बे काट के ऊपर लगाए दोस्तों, और उसके नीचे यह संतरा या फिर फल पैकिंग करने के लिए जो कैरेट आती है प्लास्टिक की, वह उसके ऊपर हमने तनस रखे दोस्तों। मुर्गियों को अंडे देने के लिए प्लेटफॉर्म बनाया है, आप देख सकते हो। और मैं आपको बता दूं कि अभी हमने पूरा लीटर चेंज किया है दोस्तों नीचे का, आप देख सकते हो पूरा नीचे का लीटर चेंज हमारा रूटीन है। हम पंद्रह दिन में पूरा लीटर चेंज करते हैं, उसके ऊपर स्प्रे करते हैं। अभी थोड़ा शाम का समय हो चुका है करके अभी हमने हमारा काम रोक दिया है। हमारे सिर्फ drinker की सफाई बाकी है, बाकी आज हमारा स्प्रे भी हुआ, लीटर चेंज भी हुआ और हमने कैरेट भी लगा दिए। चलो मैं आपको अभी वेट करके बता दूं। देखिए हमने हमारा वेट मशीन ऊपर टांग दिया है और अभी एक हमारे पास कस्टमर है जिनको डेढ़ किलो वाला मुर्गा ही चाहिए, तो हमने एक छोटा मुर्गा पकड़ लिया है दोस्तों और उसको रस्सी से लॉक करके कांटे के ऊपर टांगना शुरू है। आप देख सकते हैं सीधा सीधा वेट करने का सही तरीका। यह मुर्गा सबसे छोटा मुर्गा 1600 ग्राम का है दोस्तों। हमारे यहाँ का वेट मुर्गे जो है वह सोलह से सोलह सौ ग्राम से बाईस सौ ग्राम तक मिल रहा है दोस्तों, और मुर्गी 1200 से 1600 1700 ग्राम। यह मुर्गी का वज़न। मेडिसिन की बात करूँ तो हम सिर्फ हर सप्ताह इनको लीवर टॉनिक चला रहे हैं दोस्तों, बाकी कुछ नहीं। हमारी आने वाली अगली वीडियो में आपको मैं कडकनाथ के जो अंडे होते हैं, यानी कडकनाथ के एक की पूरी और सच्ची जानकारी दूंगा, इसीलिए आप उस वीडियो को देखना ना भूलें। कोई नए मित्र पहली बार चैनल पर आए तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बाजू में दिया हुआ बेल आइकॉन भी दबा दे, ताकि आने वाले सभी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर करना और ज़रूरतमंद दोस्तों में इसे शेयर करना। आप सभी का धन्यवाद।